Hello ji, welcome to Jasvee's kitchen. आज मैं आपके साथ ऐसी Sandwich Toast की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बहुत ही यम्मी है, बहुत हेल्दी, न्यूट्रिशियस है, बाहर से क्रिस्पी है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है। I believe in homemade food is always good because it is hygienic, healthy, fresh and nutritious. तो चलिए शुरू कर लेते हैं बहुत सारी सब्जियों की चॉपिंग के साथ। मैंने सब्जियों में एक छोटा सा प्याज लिया है, एक छोटी सी गाजर ली है, एक हरी शिमला मिर्च का चौथा हिस्सा लिया है, छोटा सा पोर्शन कैबेज का लिया है, हरी धनिया ली है, छोटी सी हरी मिर्ची ली है, एक टमाटर का बीज वाला हिस्सा निकाल के ले लिया है। अब हम इन सारी सब्जियों को बारीक बारीक चॉप करके बोल में डालते जाएंगे। ये जो सब्जियां होती हैं ना, ये प्रोटेक्टिव फूड्स होती हैं क्योंकि ये बहुत सारी एलिमेंट्स से हमें बचाती हैं। इनमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, तो इनको हमें अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो अब हमने सारी चीज़ें चॉप कर ली हैं। ये अनियन ग्रीन्स में चॉप कर रही हूँ, जो ऊपर ग्रीन्स निकल आते हैं ना अनियन के, ये बहुत अच्छे होते हैं, इनको भी चॉप करके डाल दिया है। हरा धनिया बहुत बारीक बारीक चॉप करके डाल रही हूँ और हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना तीखा आपको अच्छा लगता है। मैंने एक छोटी सी हरी मिर्ची ऐड की है। तो कैबेज को भी अब हम श्रेड करके डाल लेते हैं। सब्जियां हमारी रेडी हो गई हैं। एक अलग बोल ले लीजिए, उसमें एक कप मैंने बेसन डाला है, दो चुटकी खाने वाला सोडा, एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डाली है, नमक, गरम मसाला, रेड चिली पाउडर, एक चम्मच लेमन जूस। स्पाइसेस आप अपनी पसंद से ऐड कर सकते हो। अब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करती जाऊंगी और इसको एक अच्छा सा बैटर बना लूँगी, लम्प फ्री, जो ना तो बहुत गाढ़ा हो ना तो बहुत ही पतला हो, बस इतना कि ब्रेड के ऊपर कोट हो जाए। अगर आप मीठे सोडे के बजाय इनो ऐड कर रहे हो या फिर पनीर के पानी के साथ बैटर बना रहे हो तो लेमन जूस ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
अगर आप
घर पे पनीर बना रहे हो तो वे के साथ ये बैटर बनाइएगा, ठीक है जी। पौना कप पानी लगा है इसमें और ये इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, बस ऐसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। तो चलिए जी, बैटर भी हमारा रेडी हो गया है, इसको साइड पे कर देते हैं। अपनी फिलिंग को और ज़्यादा टेस्टी और न्यूट्रिशियस बनाने के लिए मैंने 60 ग्राम्स पनीर लिया है। ये होममेड पनीर है, घर पे ही बनाया हुआ है मैंने, फ्रेश है। इसको मैं ऐसे ही क्रम्बल कर लूँगी क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है। अगर आप बाज़ार का ले रहे हो तो उसको ग्रेट करके ऐड करिएगा। बस सारी चीज़ों के साथ इसको कंबाइन कर लूँगी और फिर स्पाइसेस ऐड कर लेंगे। ये नमक डाला है मैंने और ज़रा सा गरम मसाला डाला है और मैंने कुछ ऐड नहीं किया। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर सकते हो, जितना आपको तीखा चाहिए। हमने सब्जियों में हरी मिर्ची भी चॉप करके ऐड करी हुई है और बैटर में भी लाल मिर्ची भी है, तो इसलिए थोड़ा संभल के मिर्ची डालिएगा। तो बस हम ये टेस्ट करके देख लेते हैं। ज़रा सा नमक मुझे कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा नमक और ऐड कर रही हूँ। बस इसको मिक्स कर लीजिए अगेन और ये हमारी हो गई स्टफिंग रेडी। अब जो बैटर हमने बनाया था उसको एक फ्लैट सी डिश में, बड़ी सी डिश में डाल लेते हैं ताकि हमें ब्रेड स्लाइसेस को डिप करना इजी हो जाए। ये मेरे पास पांच स्लाइसेस हैं, ब्राउन ब्रेड है, आप जो भी चाहें, जो भी आपको ब्रेड अच्छी लगती है वो ले सकते हैं। ये मेरे पास ना वैसे तो टोटल छः स्लाइसेस थे, लेकिन एक थोड़ा टूटा हुआ है, थोड़ा नहीं काफ़ी टूटा हुआ है, तो वो मैं ऐड नहीं कर रही हूँ।
अब हम हर स्लाइस की एक साइड पे ये जो हमने सब्जियों वाली स्टफिंग बनाई है ना, उसको बहुत अच्छी तरह से बहुत इवनली फैला लेंगे। कोनों तक अच्छी तरह से फैलाइएगा और खूब सारी लगाइएगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं। तो एक तरफ मैंने तवा गर्म होने के लिए रख लिया है लो मीडियम फ्लेम पे। उसको हम, हम ग्रीस कर लेंगे किसी भी वेजिटेबल ऑयल के साथ या फिर बटर के साथ। जो एक्स्ट्रा ऑयल था उसको हम निकाल लेंगे ताकि कम कम ऑयल में हम अपना हेल्दी खाना पका सकें। तो अब हम डाल देते हैं ब्रेड स्लाइस को बैटर में। जिस साइड पे फिलिंग नहीं करी हुई है ना, वो वाला हिस्सा बैटर में डिप करके अब हम तवे के ऊपर डाल देंगे और फ्लेम को लो रखिएगा। अब जो स्टफिंग वाली साइड है ना, उसके ऊपर हम बेसन का जो बैटर बनाया ना उसको पोर कर देंगे। एक हल्की पतली सी लेयर हम लगा देंगे ताकि हमारी जो सब्जियों वाली लेयर है ना वो सारी कवर हो जाए। बच्चों को सब्जियां खिलाने का ये भी बहुत अच्छा तरीका है, उनको पता ही नहीं चलेगा कि इसमें है क्या। ऊपर से कवर हो जाएगा ये बेसन के साथ और जब वो खाएंगे ना तो खुश हो जाएंगे, अंदर से उनको पता भी नहीं चलेगा, हम सब्जियां भी खिला पाएंगे, हम भी खुश बच्चे भी खुश। तो बस इसको हम साइड चेंज कर करके गोल्डन होने तक सेक लेंगे अच्छी तरह से और फिर गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप टिफ़िन में भी दीजिए, चाहे तो आप सफ़र में भी ले जा सकते हो। ये देखिए, ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बनता है और अंदर से बहुत बहुत सॉफ्ट है, बहुत ही डेलिकेट सा ये Sandwich Toast बनता है, बहुत सारी ढेर सारी सब्जियों के साथ। आप चाहें तो इसमें प्रोसेस्ड चीज़ या फिर मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। ये ऐसा नाश्ता बनेगा जिससे आपका पेट तो भर जाएगा लेकिन मन बिल्कुल नहीं भरेगा। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही न्यूट्रिशियस है। तो ऐसे ही हम अपने सारे Sandwich Toast रेडी कर लेंगे बेसन की कवरिंग के साथ। इसमें बहुत सारी सब्जियां हैं, आप इसको साइड साइड पे चाहे तो वेजिटेबल ऑयल लगा सकते हो, स्प्रिंकल कर सकते हो ऊपर भी, लेकिन और भी ज़्यादा इसको क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनाना चाहते हो तो बटर का यूज़ करिएगा। मैंने वेजिटेबल ऑयल डाला है चारों तरफ लगा के, थोड़ा सा ऊपर भी स्प्रिंकल कर दिया है और नीचे वाला हिस्सा जब कुक हो जाए तो फिर इसकी साइड चेंज कर दीजिए और लो फ्लेम पे ही आप इसको कुक करेंगे, नहीं तो बाहर का जो बेसन है वो तो जल जाएगा, अंदर से वो कच्ची रह जाएगी। तो इसलिए फ्लेम को बहुत ही लो पे इसको कुक करिएगा। साइड साइड पे भी ऐसे घुमा घुमा के इसको सेक लीजिएगा ताकि जो साइड साइड पे भी बेसन लगा हुआ है ना वो भी कुक हो जाए, उसमें से कच्चा टेस्ट बिल्कुल ना आए। तो इस रेसिपी को आप प्लीज़ ट्राई ज़रूर करिएगा और अपनी फ़ीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। Please like, share and subscribe my channel for tasty, healthy, nutritious, easy, quick, interesting and exotic recipes. अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। It means a lot for me. Enjoy this nutritious snack recipe. आप इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए चाय या कॉफ़ी के साथ, टोमेटो केचप के साथ या बिना टोमेटो केचप के भी बहुत ही बहुत अच्छी लगती है। Thank you for watching. तो आज इसको नाश्ते में ज़रूर बनाइएगा।